नेक्स्ट बच्चों आपके पास क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट है। फर्स्ट के थर्ड पार्ट में फंक्शन दिया हुआ है sine x plus cos three x, आपने इसका Primitive Period निकालना है। जब कभी ऐसी सिचुएशन हो कि एक टाइम में आपके दो फंक्शंस आ रहे हो तो आपने उन दोनों का पहले अलग अलग Primitive Period निकालना होता है। उन दोनों के पीरियड को निकालने के बाद आपने उन दोनों का कॉमन फैक्टर देखना होता है या कॉमन मल्टीपल की फॉर्म में देखना होता है, फिर उसके रिस्पेक्ट से ओवरऑल का आपने पीरियड बताना होता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे पहला फंक्शन साइन एक्स था, दूसरा कोस थ्री एक्स था। पहले हम साइन एक्स का Primitive Period निकालते हैं। इन्होंने यहाँ डायरेक्ट लिखा हुआ है कि कोस का primitive period two pi by three है और साइन का टू पाई है। ये कैसे है, ये मैंने अलग साइड पे सॉल्व किया हुआ है। देखिए जब हमने साइन का Primitive Period निकालना है, हमें साइन के एंगल में टू पाई को ऐड करना पड़ेगा और जब कोस का निकालना है तो कोस के एंगल में टू पाई को ऐड करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे तो ऑलरेडी एक्स या कुछ कॉमन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि एक्स के साथ कोई चीज़ अगर मल्टीप्लाई हो रही हो तब वो कॉमन लेते हैं। जब एक्स अकेला सिंपल आ रहा हो तब कुछ भी मल्टीप्लाई ना नहीं करते, डायरेक्ट वहाँ से बता देते हैं। आप एक्स सिंपल आ रहा है तो यहाँ से आप कहोगे कि जो साइन है उसका Primitive Period टू पाई है। कोस में जब हमने टू पाई ऐड किया तो देखें कोस में एक्स के साथ थ्री आ रहा था। अब इसमें से जो एक्स के साथ चीज़ होती है उसको कॉमन लेते हैं। जब आप इसके साथ वाली चीज़ को कॉमन लोगे तो देखो यहाँ पे थ्री नहीं था, इसका मतलब ये जो चीज़ कॉमन ना हो ऊपर उसको डिवीजन में लिख देते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा टू पाई बाई थ्री। तो इसके रिस्पेक्ट से अब एक्स के साथ जो चीज़ ऐड हो रही है वो टू पाई बाई थ्री है, तो आप कहोगे कोस का primitive two pi by three है। तो इस वजह से उन्होंने लिखा है कि अगर हम अकेले कोस थ्री एक्स का Primitive Period निकालें तो टू पाई बाई थ्री आता है, अगर हम साइन का निकालें तो टू पाई आता है। बेसिकली जब दो फंक्शंस आपके पास ऐड हो रहे हों, आपने उनका Primitive Period निकालना हो, आप उन दोनों का एलसीएम लेते हो, उन दोनों के Primitive Period का एलसीएम लेने के बाद जो टर्म आंसर में आती है वो उन दोनों का कॉमन पीरियड होता है। लेकिन अगर आप गौर करो यहाँ पे टू पाई है, यहाँ पे टू पाई बाई थ्री है, इस टर्म का एलसीएम एग्जिस्ट ही नहीं करता। जब कोई चीज़ इस तरह आ जाए कि एक चीज़ पाई की फॉर्म में आ रही हो, नंबर की फॉर्म में, और दूसरी इंटीजर की फॉर्म में आ जाए, फिर आप इंटीजर वाली चीज़ नहीं लेते, आप नंबर की फॉर्म वाली चीज़ लेते हो, बटे वाली चीज़ को इग्नोर कर देते हो। That's why इस चीज़ को इग्नोर कर देंगे और आप कहोगे कि इन जनरल आपके पास जब आप एफ, एफ ऑफ एक्स में टू पाई ऐड करते हो तो आपके पास इसका पूरे का पूरा Primitive Period टू पाई आता है। ये काम आपने क्यों किया है? आप लोगों ने यहाँ पे इस वजह से सिर्फ इसका पीरियड टू पाई बता दिया क्योंकि आपने जब दोनों पीरियड निकाले, एक बटे की फॉर्म में आ रहा था, जो चीज़ क्वोशेंट की फॉर्म में आ रही है उस चीज़ को डिस्कस नहीं करते, दूसरी चीज़ को डिस्कस करते हैं और कह देते हैं कि ये इसका ओवरऑल पीरियड है। That's why हमने कह दिया कि पूरे के पूरे फंक्शन एफ ऑफ एक्स का जो Primitive Period है वो टू पाई है। टू पाई ही ऐसी टर्म है जिसको इसके एंगल में ऐड करो, इसके एंगल में ऐड करो, आंसर अगेन वही वाला फंक्शन आ जाता है। ठीक है, क्योंकि पीरियड वही चीज़ होती है कि उसके अंदर कुछ भी ऐड करो अगेन आपको वही फंक्शन आंसर दे दे। तो आपने यहाँ से कह देना इसका Primitive Period टू पाई है। आप लोग चाहो तो ये चीज़ करने के बाद डायरेक्ट कह सकते हो कि यहाँ तक लिखने के बाद ही primitive period of f of x is two pi, ये स्टेप्स करने की ज़रूरत नहीं है।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, फोर में भी दो फंक्शन ऐड हो रहे हैं, इसमें भी फर्स्ट टर्म का अलग से Primitive Period निकालना पड़ेगा, दूसरे का अलग से। आपने क्या करना है, दोनों के एंगल में टू पाई को ऐड करना है। दोनों के एंगल में आपने टू पाई को ऐड किया, टू पाई को ऐड करने के बाद देखें आपके पास क्या चीज़ बन जाएगी। आपने जब टू पाई को ऐड किया तो आपने एक्स के साथ वाली चीज़ कॉमन लेनी थी, वन बाई थ्री कॉमन लिया, यहाँ एक्स रह जाएगा। अब डिवीजन में चीज़ ली है तो जो चीज़ डिवीजन में है वो अब अगर अंदर नहीं आ रही तो उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई होकर सिक्स बन जाएगा। इसी तरह यहाँ पे जब वन बाय फाइव कॉमन लेंगे, वो टू पाई के साथ नहीं था तो वो डिवीजन में कॉमन लिया तो मल्टीप्लीकेशन में अंदर आ जाएगा, उसके साथ टेन पाई बन जाएगा। इसका पीरियड आपके पास देखिए यहाँ से सिक्स पाई निकला है, इसका पीरियड यहाँ से आपके पास टेन पाई निकला है। तो आपने कहा कि फर्स्ट वाले का Primitive Period सिक्स पाई है, सेकंड वाले का टेन पाई है, लेकिन मैंने आपको कहा जब दो चीज़ें ऐड हो रही हो तो उनका एलसीएम लेके उनका Primitive Period बताते हैं। तो आप टेन और सिक्स का एलसीएम लो, जब टेन और सिक्स का एलसीएम लोगे तो देखें एलसीएम लेने के बाद टू थ्री ज़ार सिक्स, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी, तो आपको हो गए ओवरऑल आपके पास जो दोनों का Primitive Period फंक्शन का बना है वो थर्टी पाई बना है। यानी कि जो फर्स्ट की वैल्यू निकलती है सेकंड की निकलती है, उन दोनों का एलसीएम लेते हैं उस केस में अगर वो दोनों सेम फॉर्म में आ रही हो। लेकिन अगर वो दोनों डिफरेंट फॉर्म में आ रही हो तब उसका एलसीएम नहीं लेते, कह देते हैं कि जो उसमें से बड़ी चीज़ है उसका Primitive Period वो है। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास फिफ्थ क्वेश्चन है। फिफ्थ में भी दो टर्म्स है, दोनों में आपने टू पाई ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपने कॉमन लेनी है एक्स के साथ वाली चीज़। जब आप एक्स के साथ वाली चीज़ कॉमन लोगे तो कोस का Primitive Period टू पाई बन जाएगा, साइन का Primitive Period टू बन जाएगा। अब देखें ये वाली टर्म पाई के साथ आ रही है लेकिन ये वाली टर्म सिंगल आ रही है, इनके दरमियान किसी किस्म का कोई रिलेशन एग्जिस्ट नहीं करता। जब कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए कि दोनों का आपस में कोई रिलेशन एग्जिस्ट ना करे, क्योंकि इसके साथ भी पाई होना ज़रूरी था। जैसे देखिए जब यहाँ पे बात हो रही थी दोनों के साथ लाजमी पाई आ रहा था, इसमें एक के साथ आ रहा है एक के साथ नहीं आ रहा, तो आपको होगा इसका Primitive Period एग्जिस्ट ही नहीं करता, क्योंकि इसके अंदर कुछ भी इसका मल्टीपल कॉमन नहीं आ रहा। उसके बाद नेक्स्ट आपके पास अब क्वेश्चन नंबर टू है।